आप अपनी ज़िंदगी में बहुत आगे बढ़ना चाहते हैं, पर आपको ये तो पता ही नहीं कि आपकी जो इमोशनल ब्लॉकेज होते हैं आप उसको कैसे क्लेंस कर सकते हैं। ये सीक्रेट यदि आपको पता नहीं तो आप ज़िंदगी का सबसे इम्पॉर्टेंट सीक्रेट इंफॉर्मेशन मिस कर रहे हैं। तो यदि आप चाहते हैं कि मैं अपने इमोशनल जो ब्लॉकेज है उसको कैसे फिक्स करूं, तो ये वीडियो आपके लिए। इस वीडियो में आपको तीन पावरफुल स्ट्रैटेजीज बताई जाएंगी जिससे आप उसी वक्त अपने जो इमोशनल ब्लॉकेज है उसको डिसअपेयर कर सकते हैं। ये वीडियो उनके लिए है जो अपनी ज़िंदगी में रिलेशनशिप को खूबसूरत बनाना चाहते हैं, बिजनेस को अच्छा बनाना चाहते हैं, जहाँ पे आप जाएं लोग आपके बारे में ही बातें करें, तो जी चाहते हैं। तो जो थर्ड वाला पॉइंट है वो बहुत सीक्रेट है, बहुत कम 99% लोगों को पता ही नहीं कि वो इतना सीक्रेट है। तो ठीक है, रेडी? तो यदि आप अपनी लाइफ में इमोशनल ब्लॉकेज को डिसअपेयर करना चाहते हैं, क्लेंस करना चाहते हैं, तो जो भी कोई काम कर रहे हैं उस काम को छोड़ के इस वीडियो को देखें और सरप्राइज आपके लिए एंड में आपके लिए कार्ड निकाला जाएगा। इस कार्ड की यदि आप चाहते हैं कि एनर्जी मैनिफेस्ट हो आपकी लाइफ में, तो आपको हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करना पड़ेगा। नहीं जे कार्ड की एनर्जी आपकी ज़िंदगी में मैनिफेस्ट नहीं होगी। तो अब आपने डिसाइड करना है। तो क्या एक पर्सन मेरे से मिलने के लिए आए, तो उन्होंने बताया कि मैं बहुत ही टफ सिचुएशन में हूँ, मुझे समझ में नहीं आता मैं उसको कैसे हील करूँ। मैंने बहुत सारी रेमडीज़ कर रखी हैं, बहुत सारे लोगों से सलाह ली है, एडवाइस ली है, पर कोई वर्क नहीं की। मुझे हेल्प करो कि मैं इसको कैसे फिक्स करूँ, नहीं तो मैं मर जाऊंगी। तो ऐसे आए, उन्होंने कहा कि मैं सिक्स ईयर में एक रिलेशनशिप में थी, मेरा बॉयफ्रेंड मुझको छोड़ के चला गया कि वो तुम बहुत नेगेटिव हो और तुम बहुत टॉक्सिन हो, मैं तुम्हारे साथ नहीं रह सकता, मेरा दम घुटता है जब मैं तुम्हारे साथ होता हूँ, और जब मैं काम पे जाती हूँ कोई मुझे पसंद नहीं करता, कोई मेरे साथ लंच भी नहीं करता, मैं बहुत परेशान हूँ, मुझे बताओ मैं क्या करूँ, मुझे बहुत अकेलापन महसूस होता, मुझे रात को नींद नहीं आती, जब मैं रात को सोती हूँ मुझे सारा रात मैं सोचती रहती हूँ, मुझे नींद नहीं आती, मैं अपने आप को क्रिटिसाइज़ करती रहती हूँ, I am not enough, I am not pretty, मैं इतना लो कॉन्फिडेंट फील करती हूँ, मुझे समझ में नहीं आता, मेरे सारे रिश्ते मुझे ख़राब हो रहे हैं और मुझे सभी छोड़ के जा रहे हैं। तो ऐसा ही होता है। सबसे ज़्यादा क्या होता है कि हमारे जो थॉट होते हैं, सेल्फ टॉक हम उनको बोलते हैं, वो एक सर्टन काइंड एनर्जी क्रिएट करते हैं। यदि वो एनर्जी नेगेटिव होगी तो सभी लोग उसको फील करते हैं, तो आपसे डिस्टेंस बनाने लगते हैं। कई लोग बोलते हैं और कई नहीं लोग बोलते हैं। तो वो यदि आपको लगता है कि मेरे जो सेल्फ टॉक है वो बहुत ज़्यादा नेगेटिव है, इसी की वजह से आपकी लाइफ में ग्रोथ नहीं आ रही है, आपकी रिलेशनशिप टॉक्सिन हो गई है और आप अपनी ज़िंदगी में आगे नहीं बढ़ रहे। कोई भी आपसे मे बी वो फेस पे नहीं कहता, वो आपसे डिस्टेंस बना रहे हैं। तो यदि आप ये चीज़ ओवरकम करना चाहते हैं, you must follow these points.
Strategies number one, सबसे पहले you have to start your self care. जब मैंने उनसे पूछा कि आप कैसे काम पे जाते हैं, कहती मैं ड्रेसअप बहुत कम होती हूँ, कभी तो कहती मैं नाइट सूट में चली जाती हूँ काम पे। तो आप देख सकते हैं कि आप ड्रेसअप कैसे होते हैं। जब आप किसी से मिलने जाते हैं आप ड्रेसअप कैसे होते हैं। आपकी सबसे ज़्यादा हम जब किसी से बात करते हैं जो स्मेल होती है वो दूसरे लोगों की स्टेट चेंज कर देती है। आप अच्छे कपड़े पहनते हैं, आप फ्रेश फील करते हैं। और अनदर थिंग, आप कौन सा परफ्यूम लगा के जाते हैं। क्या होता है कि सम मैंने बहुत सारे लोग देते हैं कि नहीं मैं मीटिंग पे जा रहा हूँ, मैं सम तो ट्रैक वो जैसे ड्रेसअप ही नहीं होते। तो यदि आपको लगता है कि आप पब्लिक में जाते हैं, you have to check your dress sense. तो यदि आप घर से काम कर रहे हैं तो आप सोच रहे हैं कि आपने घर से काम कर रहे हैं तो आप हमेशा ऑल डे नाइट सूट में रहते हैं, जिस सबसे नेगेटिव एनर्जी है। क्योंकि हमारे हर एक कपड़ों के साथ हमारा एंकर सेट होता है, क्योंकि आपके माइंड को पता है कि वो मैं तो सोने जा रहा हूँ तो मैं तो एक लेजी स्टेट में रहती हूँ। यदि आप हमेशा ऑल डे हम नाइट सूट में रहते हैं तो आप लेजी स्टेट में रहते हैं, तो लेजी स्टेट में रहते हैं आपको पता है कैसा फील होता, लाइक दिस। तो यदि आप घर से काम कर रहे हैं, you have to get up in the morning, you have to dress up for yourself. जब आप अपने अपने लिए ड्रेसअप होना शुरू कर देंगे, देखना आपकी जिंदगी कितनी खूबसूरत हो जाएगी। नंबर सेकंड, सबसे इम्पोर्टेंट, आप जब भी किसी से बात कर रहे हैं आप गॉसिप मत करें, दूसरे लोगों के नेगेटिव पॉइंट मत करें कि वो ऐसा कर रहे हैं, वो ऐसा कर रहे हैं, उसकी लाइफ में ऐसा चल रहा है। स्टॉप क्रिटिसाइज अनदर पीपल। जब भी आप किसी से बात करें आप पॉजिटिव स्टेट में बात करें, पॉजिटिव सेंस में बात करें, तो इससे क्या होगा, आप एक पॉजिटिविटी क्रिएट कर रहे हैं। तो यदि आप किसी के बारे में गॉसिप करेंगे तो लोग आपको बहुत जल्दी इग्नोर करना शुरू कर देंगे। तो स्टॉप, डू दिस. थर्ड, सबसे ज़्यादा सीक्रेट, इसमें हम रेकी का सिंबल कौन सा यूज़ कर सकते हैं। क्या होता है कि यदि हम रेकी का पावर सिंबल चक्रे और ओम सिंबल को कंबाइन करके यूज़ करते हैं तो एक बहुत खूबसूरत फ्रीक्वेंसी पैदा होती है जो पॉजिटिविटी क्रिएट करती है। जो ओम सिंबल है वो हमारे फाइव स्टेट को चेंज कर देता है जब हम ओम का उच्चारण करते हैं और ओम के सिंबल को अपनी बॉडी पे ड्रॉ करते हैं। तो यदि आपको लग रहा है कि मैं बहुत नेगेटिव फील कर रहा हूँ तो मैंने उनसे यही बोला कि आप जब काम पे जा रहे हैं, किसी से मिलने जा रहे हैं, अपने अपनी थर्ड आई पे ओम सिंबल ड्रॉ करना है और चक्रे साइन ड्रॉ करना है और अपने हार्ट के ऊपर ओम सिंबल ड्रॉ करना है और चक्रे साइन ड्रॉ करना है और आपके टम्मी के ऊपर ओम सिंबल और चक्रे सिंबल ड्रॉ करना है। उसी क्या आप यकीन नहीं करेंगे, उसी वक्त आपकी स्टेट चेंज हो जाएगी। और आपने ये अफर्मेशन यूज़ करनी है, I love myself, I accept myself, all I need is within me, happiness is mine, success is mine, जब भी मैं किसी से बात करती हूँ, मैं वो कन्वर्सेशन को जॉय करती हूँ और बहुत विजडम के साथ उससे बात करती हूँ दूसरे पर्सन से। और मेरे पास इतनी पॉजिटिव एनर्जी है, जो भी मेरे सर्कल में आता है वो भी पॉजिटिव फील करता है। जी अफर्मेशन यूज़ करें, आप यकीन नहीं करेंगे सेवन डेज में आपने देखना आपकी लाइफ में जो भी टॉक्सिन वाली बातें थी वो डिसअपेयर हो जाएंगी और आप बहुत रिलैक्स फील करेंगे और लोग आपसे बात करने के लिए डेस्परेट होंगे। तो अब आपके लिए कार्ड निकालते हैं कि यूनिवर्स आपको क्या मैसेज दे दिया। वाह, वन सिक्स वंस, बहुत प्यारा कार्ड है। एक कार्ड शो करता है, बहुत प्यारा मैसेज देता है। देखो जी कार्ड हमें शो करता है, यदि आप इसको पर्सनल डेवलपमेंट के बारे में सोचते हैं, आपको अपनी लीडरशिप स्किल्स इंप्रूव करनी चाहिए, आपको अपनी कम्युनिकेशन के स्किल के ऊपर काम करना चाहिए और आप लीडर बने, फॉलोअर मत बने। और यदि आप चाहते हैं कि आप एक बहुत अच्छा लीडरशिप बनना चाहते हैं तो अपनी नॉलेज को एक्सपैंड करें। आप जिम जाएं, स्ट्रॉन्ग बने, डाइट करें, अच्छी बुक्स पढ़ें। आप जो भी अपनी ज़िंदगी में इस वक्त जो भी आप डिज़ायर सोच रहे हैं वो बहुत जल्दी आपकी ज़िंदगी में मैनिफेस्ट हो जाएगी। और यदि चाहते हैं कि वो आपकी ज़िंदगी में मैनिफेस्ट हो तो आपने हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब कर लिया है और कमेंट में लिखें I claim it, तो ये एनर्जी आपकी लाइफ में मैनिफेस्ट हो जाएगी और डे बाय डे जो आपकी विजडम है अवेकनिंग होनी हो शुरू हो जाएगी। बिकॉज जो ओम एंड चक्रे सिंबल आप जब थर्ड आई में आप लगाते हैं, आप यकीन नहीं करेंगे जो भी आपके इमोशनल ब्लॉकेज हैं वो ऐसे डिसअपेयर हो जाएंगे। आप इंतजार किस चीज़ का, अभी करें और हमारे साथ अपना खूबसूरत एक्सपीरियंस जरूर share करें। और यदि आपके पास ज़िंदगी में बहुत सारे चैलेंज आ रहे हैं, आपको हमारी हेल्प चाहिए, आप हमें कमेंट करके बताएं, हम उसके ऊपर वीडियो बनाएंगे। और हम फिर कह रहे हैं कि यदि आप इस एनर्जी को मैनिफेस्ट करना चाहते हैं अपनी लाइफ में तो क्लेम इट करें और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। And और thank you, we need your love and support. यदि आप हमें लव करना चाहते हैं, सपोर्ट करना चाहते हैं तो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you very much.